Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी लोगों का इंडिया के number one study channel wifistudy पे, which is part of Unacademy. तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा one word और ईडियम का सेशन बिना टाइम वेस्ट करे हुए ना। इससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दे दूं कि अगर आप लोगों ने मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पे फॉलो नहीं किया है तो जाइए और मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पे फॉलो करिए और, अ, मेरी स्पेशल क्लासेस का फ़ायदा उठा पाएंगे आप। मेरी स्पेशल क्लासेस पूरी तरीके से फ्री है, तो अगर इन आप फ्री स्पेशल क्लासेस का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो जाकर के मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पे फॉलो करें। बढ़ते हैं आज के हमारे पहले one word की तरफ। तो आज का हमारा जो पहला one word है वो है कार्गो। और कार्गो क्या होता है? कार्गो जहाज में लदा हुआ माल होता है, सिंपल है ना। Goods carried on a ship, aircraft और मोटर व्हीकल। तो किसी मोटर व्हीकल पे, किसी शिप पे या किसी एयरक्राफ्ट पे जिसको, जिस सामान को, जिस सामान को या गुड्स को कैरी किया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? उसको हम कार्गो बोलते हैं ना। तो वो सामान, कैसा सामान? जो कि, अ, शिप के ऊपर, एयरक्राफ्ट के ऊपर और किसी मोटर व्हीकल के ऊपर कैरी किया जाए उसे हम कार्गो बोल देते हैं ना। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों आप लोगों के सामने यूथेनेशिया। और यूथेनेशिया क्या होता है? The painless killing of a patient suffering from an incurable disease और इन एन इरिवर्सिबल कोमा। ठीक है, तो यूथेनेशिया काफी, अ, मतलब फेमस टर्म है जो आप लोगों ने देखी। आपने वो मूवी देखी है गुजारिश, ऋतिक रोशन की, जिसमें वो, अ, अपंग होता है और वो चल फिर नहीं सकता, उसको हिल भी नहीं पाता है वो, राइट। तो वो यूथ, तो वो यूथेनेशिया की डिमांड करता है ना। यूथेनेशिया आपकी इच्छा मृत्यु होती है ना, मतलब कोई अपनी लाइफ से, अ, परेशान हो जाता है और जिसकी जीने की इच्छा खत्म हो जाती है, राइट, because of, a, a, because उसको ऐसी डिजीज है कि वो चल फिर नहीं सकता, मूव नहीं कर सकता वो, है ना, तो उसकी इच्छा शक्ति खत्म हो जाती है वो, और इस वजह से वो यूथेनेशिया मांग सकता है। वो खुद को तो मार नहीं सकता है क्योंकि उसके हाथ पैर काम ही नहीं करते हैं, बस उसका चेहरा चेहरा काम करता है, बाकी उसके बॉडी के पार्ट काम नहीं करते हैं ना। तो वो यूथेनेशिया मांगता है कि मुझे मौत दे दो, मुझे इच्छा मृत्यु चाहिए, है ना। या फिर कोई ऐसे व्य-, ऐसा व्यक्ति जो कि काफी सालों से कोमा में है, तो उसको भी जो है वो यूथेनेशिया, अ, की डिमांड उसकी फैमिली वगैरह कर सकती है। तो इस ये यूथेनेशिया आपके पेनलेस किलिंग होती है किसी भी व्यक्ति की, इच्छा मृत्यु जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, काफी अच्छा वर्ड है ये, ठीक है। हाँ जी, यूफोरिया आपके है उल्लासोन्माद, है ना, अ फीलिंग और state of intense excitement and happiness. तो खुशी की, एक्साइटमेंट की जो इंटेंस फीलिंग होती है वो आपके यूफोरिया कहलाती है। एक्सट्रीमली हैप्पी जब आप होते हो तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए यूफोरिया वर्ड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने है फ्लैसिड, जिसका मतलब होता है लैकिंग विगर और एक्साइटमेंट। जब आपके अंदर एक्साइटमेंट की और एनर्जी की कमी हो, विगर की कमी हो, तो वो आपके फ्लैसिड कहलाता है, राइट। एक्साइटेड नहीं हो, आपकी पर्सनालिटी में वो ट्रेट नहीं है, तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए फ्लैसिड वर्ड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों आप लोगों के सामने पेलूसिड, और इस पेलूसिड का मतलब होता है एक्सट्रीमली क्लियर।
तो कोई चीज अगर बहुत ज्यादा क्लियर है, बहुत ज्यादा साफ है, तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए पेलूसिड वर्ड का प्रयोग करते हैं ना, ठीक है। जैसे वाटर को हम पेलूसिड बोल सकते हैं अगर वो बहुत ही ज्यादा साफ है तो, है ना। तो ये पाँच वर्ड अभी हमने सीखे और पाँचों बड़े आसान वर्ड है ना। अब इनको हम सेंटेंस में यूज करना भी सीख लेते हैं, है ना। फिल करेंगे तो सेंटेंस में फिल करने से ये अच्छे से आप लोगों के दिमाग में स्टोर हो जाएँगे, है ना। देखो भैया ना, तो पहला वर्ड आप लोगों के सामने है, पहला सेंटेंस आप लोगों के सामने, dash is illegal in most countries. तो क्या कौन सी चीज आपके इलीगल हो सकती है? ऑब्वियस सी बात है यूथेनेशिया ना, इच्छा मृत्यु बहुत सारे देश अलाउ नहीं करते हैं, तो बहुत सारे कंट्रीज में यूथेनेशिया जो है वो आपके इलीगल है। I was in a state of euphoria, मतलब मैं उल्लासोन्माद की स्टेट में था, खुशी की स्टेट में था, मतलब बहुत ज्यादा खुशी में। एग्जाम में जब मान लो आप 95% स्कोर कर लो तो आप कौन सी स्टेट में रहोगे? यूफोरिया के स्टेट में रहोगे, है ना। तीसरा सेंटेंस है unloading the dash was a slow process. तो कार्गो को अनलोड करने का जो प्रोसेस होता है वो आपके स्लो होता है। चौथा है his character is dash and uniformly uninspired. उसका जो कैरेक्टर है वो कैसा था आपके? फ्लैसिड था। His character is flaccid and and uniformly uninspired, है ना, फ्लैसिड था और पूरी तरीके से अनइंस्पायर्ड था। लास्ट वर्ड आप लोगों के, लास्ट सेंटेंस आप लोगों के सामने है, आ, देखना, mountains reflected in the pellucid waters, है ना, कि जो क्रिस्टल क्लियर वाटर था उसके अंदर माउंटेन्स जो है वो साफ साफ रिफ्लेक्ट कर रहे थे, उसके अंदर वो नजर आ रहे थे, है ना। तो ये आज के हमारे पाँच one word थे। बढ़ते हैं हमारे idioms की तरफ। तो आज की हमारी पहली इडियम है ऑफ हैंड। ऑफ हैंड का क्या मतलब होता है? ऑफ हैंड का मतलब होता है विदाउट प्रीवियस थॉट, है ना। तो जब आ, पहले आ, बिना किसी थॉट के, बिना किसी पहले के, बिना किसी आपको कोई प्रीवियस थॉट आए, अगर आप कोई चीज को करना चाहते हैं तो उसके लिए आप ऑफ हैंड का प्रयोग करते हैं। I can't think of a better answer off hand, है ना, कि आ, मैं इससे कोई बेटर आंसर जो है वो ऑफ हैंड नहीं सोच पा रही हूँ, ठीक है, ये यहाँ पे वो कहना चाह रहा है। दूसरी आज की हमारी ईडियम है सील द फेट, जिसका मतलब होता है end in failure. The call for a boycott would be enough to seal the fate of next week's general election. तो अगले वीक का जो जनरल इलेक्शन है, ठीक है, the call for a boycott would be enough to seal the fate, है ना, of the next week's general election. तो बॉयकॉट का जो आह्वान किया जा रहा है, बॉयकॉट का जो आह्वान किया है वो बेसिकली सील द फेट कर देगा, मतलब वो विल बी वो फेलियर हो जाएगा कंप्लीटली अगले वीक के लिए जनरल इलेक्शन का जो होने वाला। तो नेक्स्ट वीक जो जनरल इलेक्शन होना है उसको uh, वो पूरी तरीके से it will end in failure, है ना। जो जिस तरीके से बॉयकॉट की कॉल की जा रही है तो वो आपके फेलियर में एंड हो जाएगा। नेक्स्ट आप लोगों के सामने है नेक एंड क्रॉप, जिसका मतलब होता है completely. I can't believe you are just going to stop financially supporting me neck and crop. मैं इस बात को बिलीव ही नहीं कर पा रहा हूँ कि तुम मुझे फाइनेंशियली कंप्लीटली फाइनेंशियली बिल्कुल सपोर्ट करना बंद कर दोगे, ना। तो कंप्लीटली अगर आप सपोर्ट करना बंद कर रहे हो उसके लिए आपके नेक एंड क्रॉप इडियम का प्रयोग करते हुए यहाँ पे सेंस दिया गया, बट केवल नेक एंड क्रॉप का मतलब होता है कंप्लीटली। फीट ऑफ क्ले का मतलब होता है hidden faults. He was disillusioned to find that even Lincoln had feet of the clay. उसको डिसइल्यूजन था, इस बात का डिसइल्यूजन था कि he was disillusioned to find that कि लिंकन जो था उनके अंदर भी फॉल्ट्स uh, थे, उनके अंदर भी कमियाँ थी, है ना। तो फीट ऑफ द क्ले आपके हिडन फॉल्ट्स होती है। इन ब्लैक एंड व्हाइट का मतलब होता है इन राइटिंग, है ना। Thanks so much for the verbal offer but I also need to receive it in black and white, है ना। आपने जो वर्बल ऑफर दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन मुझे ये ब्लैक एंड व्हाइट में चाहिए, यानी कि मुझे ये राइटिंग में चाहिए, है ना। चलो भाई, पाँच की पाँच ईडियम है, फटाफट से मैच कर लेते हैं। ऑफ हैंड का मतलब होता है आपके without previous thought. Seal the fate का मतलब होता है end in failure. Neck and crop का मतलब होता है आपके कंप्लीटली। फीट ऑफ क्ले का मतलब होता है सब आपके hidden faults, and in black and white का मतलब होता है इन राइटिंग। दोस्तों मेरा जो है वो फाउंडेशन बेसिक बैच स्टार्ट हो रहा है सात अक्टूबर से, तो अगर आप में से कोई भी बच्चा इंटरेस्टेड हो, SSC कैटेगरी में स्टार्ट होगा। अगर आप में से कोई भी बच्चा इंटरेस्टेड हो तो आप मेरे रेफरल कोड का प्रयोग करके Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं ना। आपको करना क्या होगा, अपनी कैटेगरी आप लोगों को चूज करनी है, SSC एग्जाम। कैटेगरी चूज करने के बाद में गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करें। गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपको साल भर का प्लान चूज करना है और ये बहुत ही बेहतरीन प्लान है। छह हजार रुपये का प्लान चूज करें, रेफरल कोड लगाएं हर्ष इलेवन, अप्लाई पे क्लिक करें, आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके बाद में आप credit debit card, net banking और यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं ना। यू कैन नेट बैंकिंग के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू और यूपीआई के थ्रू आप लोग पेमेंट कर सकते हैं ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, है ना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, all the very best, bye bye.